तो कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी यूट्यूब चैनल CHARTSTRAINER। तो आज जो है मैं सडनली ये वीडियो लेकर आया हूँ आपके सामने, ठीक है। मुझे फटाफट से जो है आपसे कुछ बातें करनी थी रिगार्डिंग ये जो करेक्शन हमें देखने को मिल रहा है कुछ दिनों से, और उस करेक्शन में अभी जो है कहीं ना कहीं ये एंड जोन में है। ये स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का मैंने चार्ट आपके सामने डेली टाइम फ्रेम में ओपन करके रखा है। मुझे लग रहा है यहाँ पर इसका ए वेव, बी वेव और ये सी वेव जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ से दोस्तों अगर मैं छोटी टाइम फ्रेम की बात करूँ तो कभी भी यहाँ से जो है रिवर्सल आ सकता है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया में। और इसका जो यहाँ पर सी वेव का जो लास्ट लेग लगना था छोटा सा, जो कि यहाँ कहीं पर था, वो हमें कंप्लीट होता हुआ नजर आया है यहाँ पर अब तक के लिए, ठीक है। तो अभी देखिए ऑलरेडी वहां से थोड़ा बहुत रिकवरी आना स्टार्ट हो चुका है। अगर आप छोटी टाइम फ्रेम में जाएंगे और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको ये जो है नजर आ रहा होगा, ये दिखाई दे रहा होगा कि ये जो है धीरे-धीरे ऊपर की तरफ बढ़ना चालू हो चुका है। तो एक इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए बहुत अच्छा टाइम है आपके लिए स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया में। यहाँ मैं आपको अभी से बता दूं, ये आने वाले वक्त में 140, 150 और उससे भी ऊपर 170, 75 के जोन में जाने के लिए रेडी जो है हो रहा है, ठीक है। अ, अगर मैं यहाँ पर बताऊं कि ये जो है एक नंबर हो सकता है, दो के बाद में ये जो है 3, 4, 5, ठीक है। इसको हम एक अलग तरीके से भी देख सकते हैं। यहाँ पर ये जो है ये ओवरऑल यहाँ से यहाँ तक 3 हो गया, फिर ये 4 हुआ और ये 5 हुआ, ठीक है। तो 2 टू 4 ट्रेंड लाइन अगर मैं इस पॉइंट से इस पॉइंट को ज्वाइंट करता हुआ देखूं 15 मिनट टाइम फ्रेम में, तो यहाँ पर कोई 2 टू 4 ट्रेंड लाइन बैठेगा, ठीक है, छोटी टाइम फ्रेम का, जो कि इसका ब्रेकआउट, ये वाला जो ब्रेकआउट होगा वो इस बार इसमें रिवर्सल ला देगा और कीमतें जो है वापस से ऊपर की तरफ शिफ्ट होना चालू हो जाएगी, ठीक है। तो steel authority of India specially अगर मैं बात करूं, काफ़ी टाइम से मैं इसको फॉलो कर रहा हूं, मैं इसको रिकमेंड कर रहा हूं, बट यहाँ पर जिस हिसाब से ये काम कर रहा है, जो चार्ट पैटर्न डेवलप कर रहा है, वो हमें क्लियरली दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं जो है इस स्टॉक के अंदर अच्छा खासा पैसा हमारा जो है आने वाले वक्त में बन सकता है, ठीक है। ये एक अपडेट है, ठीक है, एक आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी गिनिए या इसको एक मौका गिनिए। यहाँ से ये जो काम होगा वो छोटा मोटा काम नहीं होगा, बड़ा काम होगा। 30, 40, 50% की मूवमेंट जो है अगर यहाँ से ऊपर चला तो ऊपर की साइड में हमें आती हुई नज़र में आएगी दोस्तों, ठीक है। बाकी अगर मैं बात करूं वीकली टाइम फ्रेम की आइदर आइदर या तो फिर जो है वन मिनट टाइम फ्रेम को अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर देखिए इसने एग्जैक्टली कहाँ पर लो लगाया है उसको हम देखेंगे तो ये वाला जो पॉइंट था तकरीबन तकरीबन ये वाला पॉइंट, ये जो 123.17 का जो लो लगा है और उसके बाद में ये कीमत जो है ऊपर की साइड में आना चालू हो चुकी है। तो बड़ी टाइम फ्रेम का कोई सी वेव जो है हो सकता है मे बी पॉसिबल है ये जोन में कंप्लीट हुआ हो। बाकी मैं वन मिनट टाइम फ्रेम में अगर इसका वेव कैलकुलेशन करना चाहूँ तो तकरीबन यहाँ से कुछ जो है हमें नज़र में आ सकता है। ठीक है, हालांकि थोड़ा सा जो है छोटा हो जा रहा है चार्ट। ये पूरा का पूरा जिस तरह से ये काम हुआ है, अभी ये यहाँ पर रुकेगा, ठीक है। यहाँ पर ये ये जोन में यहाँ पर थोड़ा सा काम करके वन मिनट टाइम फ्रेम है तो इसमें काम जो है थोड़ा जल्दी होगा, फास्ट होगा, ठीक है। ये आ, हो गया अपडेट। ओवरऑल अगर मैं बात करूं, देखिए बहुत सारी जगह पर निफ्टी की अगर मैं बात करूं तो निफ्टी के अंदर भी कुछ ऐसा ही डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रहा है। ये जो है अगर ये वाकई में ए वेव है, ठीक है, बड़ी टाइम फ्रेम की, आइदर ये हो सकता है फिफ्थ वेव जो है वो अभी भी डेवलपिंग मोड में हो, जैसा कि मैं पहले भी आपको बचा बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर इसका अगर ऊपर की साइड में निकलना चालू हुआ ये निफ्टी, तो निफ्टी भी जो है हो सकता है तगड़ी ऊपर की साइड में आ सकता है। Twenty five thousand two hundred and forty three के लेवल को ब्रेक करके फिर वापस से जो है छब्बीस की तरफ शिफ्ट हो सकता है, पहली बात। दूसरी बात, अगर ये यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में वाकई में ऐसे ए बनाकर बी बनाएगा तो भी ये जो है हमें पच्चीस दो सौ के आसपास तो आता हुआ दिखेगा, ठीक है। ये सी ए वेव के अंदर अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर अगर ए वेव भी ये है तो ए बी और सी ऐसा कुछ बना है। अभी यहाँ पर भी हो सकता है बी वेव बनाने के लिए ए बी और ये ऐसा सी बनाए, फिर उसके बाद में जो है इस तरह से ए ई ई टी और ई ऐसा कुछ काम कर जाए, ठीक है। तो ये निफ्टी के ऊपर मेरा व्यू है, बट ओवरऑल ऐसा कुछ हो सकता है। यहाँ से एक बाउंस एक्सपेक्टेड है, आ, वो हम देखेंगे आने वाले वक्त में, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात करें, बैंक निफ्टी अगर एक बार थोड़ा नीचे आ जाए तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है। यहाँ पर ए वेव इसका डेवलप हो चुका है, हम देख पा रहे हैं बी वेव और सी वेव अगर यहाँ तक ये मार दे एक बार पचास हजार के नीचे एक बार आ जाए, दो हज़ार पॉइंट का जो है पूरा खेल है, तो ये बहुत अच्छा हो जाएगा और यहाँ से फिर बढ़ने के लिए फ्रेश नई तेजी के लिए रेडी हो जाएगा। स्मॉल कैप अगर मैं बात करूँ, स्मॉल कैप में भी हम देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ पर।
तो मैं जो है ए बी और ये अगर यहाँ पर आ गया तो सी हो जाएगा, ठीक है। तो अभी ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 18,300 के आसपास है, तो 200-300 पॉइंट अगर स्मॉल कैप गिर जाए तो इसका एबीसी पैटर्न यहाँ पर जो है कंप्लीट हो जाएगा। और थर्ड वेव क्योंकि इसका एक्सटेंडेड होगा इसीलिए यहाँ पर ये जो है फोर्थ वेव के आसपास यहाँ पर ये पूरा का पूरा अपना काम कंप्लीट कर लेगा ये वाले जोन में, और यहाँ से फ्रेश नई तेज, नई तेजी के लिए स्मॉल कैप जो है वो स्टार्ट हो जाएगा ऊपर की तरफ, ठीक है। हालांकि यहाँ पर चार्ट के ऊपर मुझे जो है अभी फर्स्ट वेव एक्सटेंडेड दिखा रहा है, तो जब भी फर्स्ट वेव एक्सटेंडेड होता है तो कीमतें जो है अपना रूल ऐसा बोलता है कि कीमतें हमें ये, ये जोन में आती हुई नज़र में आती है, ठीक है, ये जोन में तो उसका भी जो है 16,600 के आसपास का जो है लेवल बनेगा तो फिर, ठीक है। तो ये हो गया स्मॉल कैप। उसके बाद में मिड कैप, मिड कैप में भी यहाँ पर जो फर्स्ट वेव एक्सटेंडेड दिख रही है, थर्ड और फिफ्थ, तो इसमें भी अगर ये ए बी सी कंप्लीट कर लेगा अपने हिसाब से, पहली बात अगर ये यहाँ से ही ए बी सी कंप्लीट करके निकल जाएगा ए सी, ठीक है, तो संभावनाएं है, चांस है कि यहाँ से फ्रेश नई तेजी की शुरुआत जो है हो सकती है। हालांकि इसने ए पॉइंट जहां पर बनाया था ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट वहीं पर इसने जो है सी वेव अभी के लिए जो है एक छोटा सा डेवलप किया है, जो कि हो सकता है थ्री आवर टाइम फ्रेम में हो, जो हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पर थ्री आवर टाइम फ्रेम में, ठीक है। ओके, तो ये ओवरऑल अपडेट था। बाकी जी पावर SAIL अच्छे जोन में है, खरीदने वाले जोन में कहीं ना कहीं अभी आए हैं, ठीक है। जी पावर भी हम देख लेते, जी पी आई एल काफ़ी दिनों से तंग कर रहा है, नेगेटिव हुआ जा रहा है, बट जहाँ से ये आया है तो ये ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट छः सौ चौवालीस से आया है, तो यहाँ से एक दो और अभी अगर ऊपर यहाँ से एक बार के लिए जाना चाहिए, उसके बाद में डिसाइड करेगा ये, ठीक है, कि इसको आगे नेक्स्ट क्या मूवमेंट जो है देना है, ठीक है। बट ये ओवरऑल बाइंग जोन है, अपना लोअर जोन है, यहाँ पर बाइंग करना है हमें और एज अ इन्वेस्टमेंट पर्पज से इसको हमें देखना है। आ, बाकी bhel 240 बहुत ही बढ़िया जगह पर है, ये इतनी अच्छी जगह पर है कि इतनी आ, इस स्टॉक को अगर यहाँ पर हम खरीदते हैं तो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हमारे लिए जो है क्रिएट हो सकता है। यहाँ पर ये देखिए zero to be trend line, ठीक है, क्लियरली सारी की सारी चीज़ों को जो है ये अपने हिसाब से अपने लिए जो है रेडी करता हुआ नज़र में आ रहा है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद में ABCAPITL को देख लेते हैं। ABCAPITL भी देखिए यहाँ 200 की मूविंग एवरेज के आसपास कहीं ना कहीं आया है। तो यहाँ पर जो क्या हुआ था, एक बार के लिए मैं इस सारी चीज़ों को रिमूव करना चाहूँगा। यहाँ पर कल मैं जो है बड़ी टाइम फ्रेम को इसका देख रहा था कि ए है, ये बी है और ये सी है, ऐसा कुछ काम हो रहा है, ठीक है। इसको मैंने मंथली टाइम फ्रेम में कल ओपन करके देखा तो मुझे पता चला कि यहाँ पर जितना वक्त उसको गिरने में लगा था, फिबोनाची टाइम के हिसाब से ये जो वक्त लगा था, तो यहाँ पर इसको अक्टूबर 2022 के आसपास ये वाले हाई को काट देना चाहिए था, ये वाले हाई को जो है काट देना चाहिए था, बट नहीं काट पाया। इसका मतलब ये पूरा का पूरा खेल जो हो रहा है वो एक करेक्टिव राइज है। तो ये ओवरऑल ए है, ये बी है और ये हो सकता है सी वेव के लिए नीचे आ सकता है, ठीक है। वो जो सी वेव रहेगा वो सी वेव दोस्तों अपना तकरीबन तकरीबन यहाँ कहीं पर खत्म होगा, ठीक है। ये वाले जोन में कहीं ना कहीं खत्म होगा, उसमें सी वेव फेलियर हो जाएगा और ये वापस जो है ऊपर की तरफ निकल सकता है। ये ऐसा मुझे संभावना है लग रही है। अगर मैं गलत साबित हो गया तो बहुत अच्छा है। मैं भी देखिए इसमें काफ़ी टाइम से इन्वेस्टेड था। यहाँ पर मैंने 230 225 के आसपास इसको अभी अभी रिसेंटली बेचा है। तो खरीदना मैंने बहुत नीचे के लेवल से मैं इसको खरीद रहा हूँ नाइन्टी फाइव रुपीज़ के आसपास से। पैसा भी बना है मेरा इसमें इतना अच्छा खासा, ठीक है। तो ये ABCAPITL की बात हो गई। zomato को एक बार देख लेते हैं। zomato थोड़ा ज़्यादा ही ओवर एक्सटेंडेड है, तो इसमें थोड़ी सी हम जो है एक पैनी निगाह बनाकर रखेंगे। हालांकि उसका, उसका भी जो थ्री आवर टाइम फ्रेम के आसपास तो वो आ चुका है। देखिए अच्छे स्टॉक की खासियत ही यही होती है कि वो कब अपने करेक्शन कंप्लीट कर लेते हैं हमें पता ही नहीं चलता। यहाँ zero to be trend line हमें अभी मिल जाएगी, ठीक है। इसका ब्रेकआउट ये इससे पहले, ठीक है, ये जीरो टू बी अगर मैं मानूं यहाँ, यहाँ तक, ठीक है, तो ये दो हज़ार फर्स्ट ऑफ नवंबर 2024 से पहले अगर ये वाले जोन को ब्रेक कर देता है, ये दो जोन को, तो हम इसको मानेंगे कि आने वाले वक्त में ये अच्छा खासा पैसा हमें कर दे सकता है, ठीक है। bandhanbank देखिए चार्ट सही है, चीज़ें सही है, इस जोन में यहाँ पर डेफिनेटली इसको बाय करना चाहिए दोस्तों, ठीक है। इसको ऐसी चीज़ों को ऐसे जोन में बारी बारी हमें जो है नहीं मिलती है। मे बी अभी यहाँ पर ये जो है थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो रहा है, ये तकरीबन तकरीबन ये ई वेव है, ठीक है। यहाँ तक अगर ये आ सकता है, इसके अंदर भी मैं गिनूं।
ऐसा कुछ हमें बनता हुआ क्लियरली नज़र में आ रहा है, ठीक है। तो bandhanbank भी जो है अपने लास्ट स्टेज में है यहाँ पर, यहाँ से ये हो सकता है बीस रुपये पच्चीस रुपये नीचे आ जाए, बट उसके बाद में जो गेम चालू होगा bandhanbank में वो बहुत ही बढ़िया होगा और बहुत ही बड़ा होगा, ठीक है। तो यहीं पर मैं वीडियो को ख़त्म करता हूँ। Thank you for watching video, thank you very much. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।